Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस brahmastra मूवी की डे फिफ्टीन की यानी कि आज की फ्राइडे की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का अर्ली एस्टिमेट आ चुका है। आप सब जानते भी हैं कि भाई कमाल की एडवांस बुकिंग हुई है आज के दिन की फ्राइडे की। क्यों? क्योंकि टिकट प्राइस थी सेवेंटी फाइव रुपीज जस्ट, और मॉर्निंग की गाइस जो ऑक्यूपेंसी थी थिएटर्स की वो थी नाइंटी परसेंट, मतलब एक बहुत बड़ी अचीवमेंट। तो हम देखने वाले हैं कि अब डे फिफ्टीन का अर्ली एस्टिमेट क्या है, ये कितना कमाने वाली है, क्योंकि एडवांस बुकिंग हुई थी टेन करोड़ रुपीस की, तो उसके बाद वॉकिंग ऑडियंस कितनी गई है जिन्होंने थिएटर में जाके टिकट्स बाय की हैं, तो क्या अर्ली एस्टिमेट है डे वन का। तो इससे पहले कि बताऊं, जिन भाई दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लो यार, क्योंकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस हम आप लोग के लिए लाते ही रहते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा अर्ली एस्टिमेट। तो गाइस brahmastra का डे फिफ्टीन का जो अर्ली एस्टिमेट आया है उसके अकॉर्डिंग ये फिल्म ट्वेल्व टू थर्टीन करोड़ की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करने वाली है। अब नो डाउट गाइज मेरे नज़दीक अगर पर्सनली बताऊं तो ये कम है। कम इस वजह से है कि यार एडवांस बुकिंग टेन करोड़ थी गाइज, टेन करोड़, उसके बाद वॉकिंग ऑडियंस सिर्फ और सिर्फ टू से थ्री करोड़ की गई है, जो कि I think so कम है। लेकिन अगर हम साथ ये देखें तो गाइज सेवेंटी फाइव रुपीज़ की टिकट भी थी, जिसके बाद भी ऑलमोस्ट वन मिलियन मीन्स के सुबह हमने जब देखा था तो इलेवन लाख मीन्स के one million plus ticket से सोल्ड आउट हुई थी। तो आप खुद सोच सकते हो कि इलेवन लाख मीन्स के वन मिलियन प्लस बहुत बड़ी अमाउंट बनती है, बहुत ज़्यादा थिएटर्स फुल हो जाते हैं। लेकिन फिर भी I think so almost guys इसको फिफ्टीन करोड़ प्लस की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करनी चाहिए थी। लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप लास्ट वर्किंग डेज से देखो थ्री करोड़, थ्री पॉइंट फाइव करोड़, फोर करोड़, उसके अकॉर्डिंग आज इस मूवी ने almost three to four days की इकट्ठी ही कलेक्शन कर ली है ट्वेल्व टू थर्टीन करोड़। तो आप लोगों को क्या कहना है नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। अब गाइज <clears throat> अगर तो ये लोग सैटरडे संडे इन दिनों भी टिकट की प्राइस सेवेंटी फाइव रुपीज ही रखते हैं तो brahmastra बहुत बड़ा जंप पकड़ेगी और मे बी संडे तक ही अपना बजट भी रिकवर कर जाए और कर जाएगी, इस पर कोई डाउट ही नहीं है। और गाइज ये जो ट्वेल्व टू थर्टीन करोड़ का अर्ली एस्टिमेट है इसमें ओवरसीज का अर्ली एस्टिमेट नहीं है। ऑलमोस्ट गाइज ओवरसीज से भी टू से थ्री करोड़ आ ही जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि डे फिफ्टीन के अंदर brahmastra ऑलमोस्ट फिफ्टीन करोड़ की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लेगी। तो अब आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। और आप लोग क्या कहते हैं कि यार आगे सैटरडे संडे का भी अर्ली एस्टिमेट या ticket price seventy five rupees ही हो या पुरानी जो चल रही है टू हंड्रेड प्लस वही होनी चाहिए। आप लोग की क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। अभी तक के लिए इतना ही गाइस, वीडियो पसंद से लाइक जरूर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगले आने वाली वीडियो में लिखिएगा। Thanks for watching.